तो फ्रेंड्स, सबसे पहले इसकी आवाज़ सुन लीजिए, कितना ज़्यादा ये क्रिस्पी बना है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। सिर्फ दो मिनट लगते हैं इसे बनाने में, आपका Banana chips बनके तैयार हो जाता है। तो नवरात्रि का व्रत आ रहा है, तो जब हम व्रत रखते हैं हमें कुछ स्नैक्स खाने का मन करता है, लेकिन ऐसे हम बाहर की चीज़ें खा नहीं सकते हैं। तो आप सिर्फ दो मिनट में केले का जो है चिप्स बनाकर इस तरीके से तैयार कर सकती हैं। आप इसको चाहें तो बना करके पूरी नवरात्रि के लिए भी इसको आप फ्राई करके डब्बे में रख दीजिए, बिल्कुल भी नहीं ख़राब होते हैं, ना ही ये सॉफ्ट होते हैं। सिर्फ दो मिनट लगेंगे, आपका स्नैक्स तैयार हो जाएगा। अगर वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ फ्रेंड लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने लिए है कच्चे केले। तो सबसे पहले हमने दो कच्चे केले लिए हैं, इनका छिलका हमें उतारना है। तो इसका छिलका आप बहुत आसानी से चाकू की हेल्प से उतार सकते हैं, बहुत ही आसान होता है इसका छिलका उतारना। मैं आपको दिखा रही हूँ कैसे इसका छिलका उतारा जाता है। तो इस तरीके से आप इसका छिलका उतार लीजिए। ध्यान रहे कि जितने भी छिलके के ग्रीन पार्ट होते हैं उनको बढ़िया से निकालना है। केले के अंदर बिल्कुल भी ग्रीन पार्ट नहीं रहना चाहिए, नहीं तो जो हमारा चिप्स बनेगा हल्का सा कड़वा भी बन सकता है, क्योंकि जो केले का छिलका होता है हल्का सा कसैला होता है। तो बढ़िया से ये देखिए, मैं जो इसके ग्रीन पार्ट हैं केले के छिलके के, उसको मैं निकाल दे रही हूँ। इसी तरीके से जितने भी केले को आपका चिप्स बनाना है आप सारे का छिलका इसी तरीके से उतार लीजिए। छिलका उतार करके इनको हमें धो लेना है। तो मैंने दोनों केलों को छील लिया है, अब इसको धो लिया है। धोने के बाद हम क्या करेंगे, एक साफ कपड़ा लेंगे, कोई भी कॉटन का कपड़ा आप ले ले लीजिए। इसमें आप इसका जो पानी है वो अच्छे से पोंछ लीजिए, पानी बिल्कुल इसके अंदर नहीं रहना चाहिए, नहीं तो जो हमारे केले का चिप्स बनेगा वो थोड़ा सा मॉइस्चर वाला बनेगा। अब हम लेंगे एक चिप्स कटर, जिससे हम आलू के चिप्स काटते हैं। तो कढ़ाई में मैंने तेल को बिल्कुल हाई फ्लेम पे गरम कर लिया है और आँच को बिल्कुल हाई फ्लेम पे रखा है। अब क्या करेंगे, सीधे कढ़ाई में हम इस तरीके से केले का चिप्स काट लेंगे चिप्स कटर से। तो जितना मतलब एक बार में चिप्स फ्राई हो जाए अच्छे से, उतना हम चिप्स एक बार में काट के कढ़ाई में डाल देंगे। तो मैंने आधे केले को एक बारी में काटा है, क्योंकि पूरा केला अगर चिप्स बनाऊंगी तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, फिर अच्छे से चिप्स फ्राई नहीं होगा। तो मैंने आधे केले को काट दिया है। आप देख रहे हैं आधे केले में कितना ज़्यादा चिप्स हमारा बनके तैयार हुआ है। अब इसको अच्छे से हमें बिल्कुल हाई फ्लेम पे एक से डेढ़ मिनट फ्राई करना है। बस एक से डेढ़ मिनट ही लगेंगे, हमारे चिप्स जो है अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। इसको तब तक फ्राई करना है जब तक इसके अंदर से बबल आए। जब आपको लगे कि बबल आना बिल्कुल बंद हो गया है, जो हमारा चिप्स है बिल्कुल अब बबल नहीं दे रहा है, तो आप इसको फटाफट निकाल लीजिए, क्योंकि जो केले का चिप्स होता है उसको पकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। आप इसको बिल्कुल हाई फ्लेम पे तलिए, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा नहीं है कि जो है आपका केले का छिल चिप्स जो है थोड़ा सा सौगी रहेगा, बिल्कुल भी नहीं रहेगा। बहुत ही अच्छा क्रिस्प हो जाता है, बहुत ही जल्दी हो जाता है। आलू के चिप्स से भी जल्दी ये चिप्स तैयार हो जाता है। बस एक से डेढ़ मिनट लगा। जब हल्का सा मुझे लगा कि ये ब्राउन हो चुका है, बबल बिल्कुल नहीं आ रहे तेल में, तो मैंने फटाफट इसको निकाल लिया है। तो सारे चिप्स को हम पहले निकाल देंगे। अब जो बचे हुए केले हमारे हैं उनको भी इसी तरीके से हमें तल लेना है। तेल को हम बिल्कुल हाई ही गरम करेंगे क्योंकि ठंडा नहीं होना चाहिए तेल। तो मैंने जो भी बचे हुए केले थे उसको भी इसी तरीके से काट दिया है। यकीन मानिए आपको इतना ज़्यादा हेल्पफुल लगेगा और व्रत के लिए तो काफ़ी स्पेशल वाली रेसिपी है। ख़ास करके जो शुगर पेशेंट हैं वो आलू का चिप्स नहीं खाते हैं, तो इस तरीके से वो कच्चे केले का चिप्स बना के खा सकते हैं। व्रत में खाइए, ऐसे डेली में आप खाइए, बहुत ही बढ़िया होता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इसको चाहे तो थोड़ा सा मसाले के साथ भी बना सकते हैं या बिल्कुल सिंपल भी खा सकते हैं। तो ये देखिए मैंने दूसरा बैच जो डाला वो भी लगभग तल चुका है। बहुत ही बढ़िया से ये तलते हैं, ना चिपकते हैं ना ही ये जलते हैं। बहुत ही बढ़िया जो है चिप्स बनके तैयार होते हैं। तो हमारा जो दूसरा चिप्स था वो भी तैयार हो चुका है। अब इसको भी हम निकाल लेते हैं। तो अगर आप चाहें तो पूरी नवरात्रि के लिए आप एक बार में ही ढेर सारा चिप्स बना के रख दीजिए, किसी भी एयर टाइट डब्बे में या किसी भी थैली में जो साफ़ सुथरी हो। बिल्कुल भी ये सौगी नहीं होते हैं, सॉफ्ट नहीं होते हैं। आप देखिए बिल्कुल ये सॉफ्ट नहीं है, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी होते हैं। जैसे हम पैकेट वाला चिप्स खाते हैं सेम उतना ही क्रिस्पी ये होता है। टेस्ट इसका बहुत ही अमेजिंग होता है। इसमें मैंने थोड़ा सा सेंधा नमक डाला है, प्लस थोड़ी सी घर की पिसी हुई साफ़ सुथरी लाल मिर्ची डाला है। अगर आप व्रत में लाल मिर्ची नहीं खाते हैं तो सिर्फ आप सेंधा नमक डाल दीजिए, या और भी कोई फ्लेवर पसंद है तो वो भी डाल सकते हैं। अगर आप व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो इसमें आप चाट मसाला वगैरह भी डाल सकते हैं। जो शुगर पेशेंट है उनके लिए बहुत ही अच्छा होता है, बच्चों के लिए बहुत ही बढ़िया होता है, क्योंकि बच्चे अक्सर क्या करते हैं, दिन भर वो बाहर की चीज़ें खाने के लिए कहते हैं, बाहर की चिप्स खाने के लिए कहते हैं। तो आप अगर इस तरीके से घर में चिप्स बना के खिलाएंगी तो बहुत ही हेल्दी होगा, बच्चों को नुकसान बिल्कुल भी नहीं करेगा। और ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी होते हैं, आप इसको बना करके स्टोर कर सकती हैं, करीब महीनों तक रख दीजिए, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होते हैं। बच्चों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है, खासकर शुगर पेशेंट के लिए, जिनको भी आलू खाना अवॉइड है वो इस तरीके से खा सकते हैं। अगर आपको और भी कोई चिप्स की रेसिपी देखनी है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, हम आपके लिए और भी अच्छी अच्छी चिप्स की रेसिपी लाएंगे। मेरे चैनल पे आपको काफ़ी सारे पापड़ की रेसिपी भी मिल जाएगी जो कि बहुत ही अच्छी हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को और शेयर ज़रूर कर देना, कमेंट हमें ज़रूर।